Very good morning fifth class. आज मैं आपको इंग्लिश ग्रामर का चैप्टर स्टार्ट करवा रही हूँ Continuous Tense ठीक है। इंडेफिनिट आपको हो चुका है, Future Indefinite Tense आपको मैंने लास्ट में करवाया है चैप्टर सेवन में। तो यहाँ से आज आपका सेकंड टर्म डाल के आप करोगे chapter eight continuous tenses, present past future, तीनों आपका एक ही में दे रखा है, तो आप इसको हम एक साथ करेंगे, ठीक है। ये आपका chapter eight continuous present past and future. तो कॉपी में कैसे करोगे, पहले रूल्स हम जो मैं आपको रूल्स लिखवाती हूँ, ये आपके रूल्स है। पहचान, अगर ये तीनों टेंस आपके एक साथ आते हैं तो आप उसे पहचान कैसे करोगे, ठीक। तो Present Continuous के टेंस में लास्ट में क्या आता है, रहा है, रही है, रहे हैं, ठीक है। Present में जो काम होता है उसे हम बोलते हैं Present Continuous Tense, अभी हो रहा है, ठीक है, रहा है, रही है। Past में क्या आता है, रहा था, रही थी और रहे थे। हिंदी वाक्य में अगर आप एक साथ आपको मैं ट्रांसलेशन करने के लिए देती हूँ तो आप पहचान लोगे, अगर रहा है तो Present Continuous है, अगर रहा, रहा है या रही थी तो Past Continuous है। Future में क्या होगा, होगा, ठीक है। Future में हिंदी वाक्य में अंत में क्या आएगा, रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे, ठीक, इन्हें लिख लेना आप। फिर उसके बाद हम पहला स्टार्ट करते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस में, ऐसे बना लेना इसका टेबल आप, Present Continuous, Past Continuous और Future Continuous में, ठीक है बच्चों। जैसे इसको फिर उसके बाद देखिए Present Continuous में आप लिखोगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद क्या आएगा, is am are plus verb plus I N G plus object, ठीक। जैसे क्या है, पहले सेंटेंस एग्जांपल में वह खेल रही है, तो मैंने क्या कहा था, Present में क्या आएगा, रही है या रहा है, तो Present Tense है, तो इसमें हम क्या लाएँगे, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन है, वह, तो वो हो गया सी। अब इसको सी के साथ क्या आएगा, इज एम या आर, इज, सी इज, उसके बाद वर्ब क्या है इसमें, खेलना, तो खेलना क्या बोलते हैं इसमें, प्ले, और प्ले में क्या करना है, वर्ब में आई एन जी के साथ लगाना है, तो प्ले आई एन जी, ठीक है, सी इज प्लेइंग। फिर बाकी जो बच जाता है वो बाद में लिखते हैं, ठीक। Present Continuous में क्या है, सब्जेक्ट के साथ क्या आएगा, उसके बाद वॉज या वर, फिर वर्ब में आई एन जी। इसमें क्या था, शी इज प्लेइंग, इसमें देखो वह खेल रही थी, Past में क्या आता है, रही थी, तो उसके वह खेली तो क्या होगा, she was playing. Future Continuous में आपका आएगा विल और शैल, फिर इनके बाद आएगा बी, ठीक है, विल बी या शैल बी, फिर वर्ब में आई एन जी, तो वह खेल रही होगी, शी, शी के साथ आता है विल, ठीक है, Present Indefinite में आपको बताया था, she will be playing, okay. तो ये आप इसे नोट कर लेना। अब आप देखिए नेगेटिव सेंटेंसेस में क्या होता है, सब सेम रहेगा, बस इज एम आर के बाद, वॉज वर के बाद और विल शैल के बाद क्या आएगा, नॉट आ जाएगा, देखो, ठीक है। सब्जेक्ट इज एम आर के बाद नॉट, फिर सेम, फिर सब्जेक्ट वॉज वर, फिर उसके बाद नॉट, फिर वर्ब में आई एन जी, फिर बाकी वही सब फिर सेम हो जाएगा। बस आपको इसमें जो आपका सिंपल में था, जैसे वह खेल रही है, शी इज प्लेइंग, अब क्या होगा, वह नहीं खेल रही है तो she is not playing, she was not playing, she will not be playing, okay.
जिसमें आपको सिंपली क्या है, बीच में नोट लग जाएगा, ठीक? फ्यूचर कंटिन्यूस में क्या है, सब्जेक्ट will shall फिर नॉट फिर बी फिर वर्ब में आईएनजी अब क्वेश्चन स्टेटमेंट में देखिए Present Tense में आपका जो है सब्जेक्ट बाद में आएगा और हेल्पिंग वर्ब जो है is am are was were और ये will shall ये पहले आ जाएगा, ठीक है? तो जैसे देखिए शी वह खेल रही है तो क्वेश्चन में क्या होगा, क्या वह खेल रही है, ठीक है? तो इसका क्या हो जाएगा, is she playing, okay? Present continuous में तो आपको Present Continuous में आएगा is am are plus subject plus verb plus I N G plus object plus question mark आएगा। इसमें भी आपको सब्जेक्ट बाद में वॉज वर्ब पहले आ जाएगा। क्वेश्चन वाले स्टेटमेंट में ये जो हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं is am are was were will shall, ये पहले आ जाते हैं क्वेश्चन में, चाहे Present में, Past में, Future में। इसमें भी देखो will shall पहले आ गया, फिर सब्जेक्ट, फिर बी, फिर वर्ब, फिर I N G, फिर ऑब्जेक्ट, ओके। और फिर इसको मैं आपको डिटेल में जो है आपकी जो बुक एक्सरसाइज है उसमें मैं करवाऊंगी। और आज आपका होमवर्क ये है कि आपको ये रूल्स जो है कॉपी में नोट डाउन करने हैं। ओके स्टूडेंट्स, इसे नोट डाउन करना।